Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारे छत्तीसगढ़ एक्साइज एक्ट 1915 का एक और वीडियो लेक्चर। छत्तीसगढ़ एक्साइज एक्ट यानी कि छत्तीसगढ़ आबकारी अधिनियम 1915 के इस वीडियो लेक्चर में हम समझने वाले हैं Chapter 8A of the excise act, जो कि डील करता है शेड्यूल्ड एरियाज के लिए जो स्पेशल प्रोविजंस बनाए गए हैं उनके बारे में। ये चैप्टर बहुत ही आसान है, समझना उससे भी ज्यादा आसान है। इसको फटाफट समझने की कोशिश करते हैं और अपने कॉन्सेप्ट को पूरा क्लियर कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हम डील करने वाले हैं Chapter 8A of the excise act, जो कि डील करता है 61B से लेके 61F तक। क्या क्या है इसमें? अब यहां पे आपको सबसे पहले 61B में क्या दिख जाएगा? डेफिनेशंस। पहले ही दिमाग खराब हो जाता है कि डेफिनेशन क्लॉज तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये डेफिनेशन क्लॉज है स्पेसिफिकली इस चैप्टर के लिए, और जैसा कि यहाँ पे ए लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है सर कि ये किसी अमेंडमेंट से ऐड हुआ है। तो जो यहाँ पे शेड्यूल्ड एरियाज को लेके जो डिस्क्रिप्शंस दिए गए हैं उसको लेके यहाँ पे डेफिनेशन है कि इस चैप्टर के कॉन्टेक्स्ट में क्या क्या चीजों का क्या क्या मतलब होगा। और फिर उसके बाद हमारे पास स्कोप एंड एक्सटेंट है, उसके बाद हमारे पास एग्जेम्पशंस हैं, पावर्स हैं और एनफोर्समेंट कैसे होगा उसके बारे में। बहुत ही सिंपल सी चीजें हैं, इसको हम फटाफट समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमें क्या देखना है सर? डेफिनेशंस को देखना है, जो कि दिया हुआ है 61B में। क्या कह रहा है ये? इसका पार्ट ए कह रहा है शेड्यूल्ड एरिया के बारे में, यानी कि कौन से एरिया को शेड्यूल्ड एरिया माना जाएगा। अब यहां पे भी इसने डिफाइन नहीं किया है, इसने बस बता दिया है कि सर आप उस एड्रेस पे चले जाना तो आपको पता चल जाएगा शेड्यूल्ड एरिया क्या है। क्या बोल रहा है ये? Scheduled area means the scheduled area as referred to in clause 1 of article 244 constitution of India, यानी कि आर्टिकल 244 के सब क्लॉज 1 में जो बोला गया शेड्यूल्ड एरिया एग्जैक्टली वही है। उसके बाद हमारे पास बी में बताया गया है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत क्या है सर? तो ग्राम पंचायत और ग्राम सभा shall have the same meaning as assigned to them in Chhattisgarh Panchayat Raj Adhiniyam 1993। इस अधिनियम के अंतर्गत जो माना गया है ग्राम सभा को और ग्राम पंचायत को, उनका मतलब इस कॉन्टेक्स्ट में यही निकाला जाएगा। और उसके बाद आखिरी में आता है scheduled tribe means any tribe और ट्राइबल कम्युनिटी और पार्ट ऑफ और group which within such tribe or tribal community specified as scheduled tribe with respect to the state of Chhattisgarh under Article 342 of Constitution of India. Article 342 के बेस में जिस भी ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब माना गया है या शेड्यूल्ड ट्राइब के मेंबर्स माने गए हैं, उन लोगों को यहां पे माना जाएगा शेड्यूल्ड ट्राइब। अब मैं यहां से आगे बढ़ने से पहले एक शब्द आपका क्लियर कर देना चाहता हूं, ग्राम सभा और ग्राम पंचायत, इन दोनों के बीच में आपको पता होना चाहिए डिफरेंस, क्योंकि ये आगे बहुत ज्यादा काम आने वाला है। ग्राम सभा का मतलब होता है किसी भी गांव की ग्राम सभा जिसमें गांव का हर एक वो सदस्य जो 18 साल से कम उम्र का नहीं होता, यानी कि 18 साल से ज्यादा का होता है, वो उसका बाय डिफॉल्ट मेंबर होता है, उसको कहते हैं ग्राम सभा। यानी कि गांव में जितने भी अडल्ट्स हैं उसके मेंबर होते हैं उस सभा के, और वहां पे काफी सारे डिसीजंस लिए जाते हैं। ग्राम पंचायत क्या होती है सर? ग्राम पंचायत एक इलेक्टेड बॉडी है, वहां पे कौन होते हैं? पंच होते हैं, सरपंच होते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो आपको उसके बारे में पता है। ठीक है सर।
अब आगे बढ़ते हैं, 61 सी क्या कह रहा है? 61 सी बात कर रहा है स्कोप एंड एक्सटेंट के बारे में। ये क्या समझाने की कोशिश कर रहा है? The provision of this chapter shall apply to the scheduled area and if there is anything repugnant in this act the provision of this chapter shall prevail. ये केवल इतनी कहने की बात कर रहा है कि ये शेड्यूल्ड एरिया के लिए ही ये चैप्टर बनाया गया है और कहीं पे भी एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन इस एक्ट के अंतर्गत अगर कोई और ऐसा प्रोविजन है जो इस चैप्टर के अंदर दिए गए जो सेक्शंस हैं या प्रोविजंस हैं उनको चैलेंज करेगा या उनको क्या करने की कोशिश करेगा, क्रॉस करने की कोशिश करेगा, तो इस चैप्टर के दिए गए प्रोविजंस हमेशा क्या करेंगे, प्रिवेल करेंगे। ठीक है सर, ये सेक्शन भी क्लियर है। देखिए हमने इतनी जल्दी दो सेक्शन निपटा दिए। अब हम 61 डी पे आ चुके हैं। ये कुछ इंटरेस्टिंग है। ये किस बारे में बात करता है? ये बात करता है exemption of members of the scheduled tribe from certain provisions of this act. अब इस एक्ट में हमने देखा था कि कई सारी चीजें, चीजों में शेड्यूल्ड ट्राइब और शेड्यूल्ड एरिया में रहने वाले लोगों को क्या था, एक्सेप्शन था कि सर आप जो हैं, आप लोगों को है एक्सेप्शन कि आप इस टाइप की जो शराब है वो मैन्युफैक्चर कर सकते हैं बिना लाइसेंस के एक्सेट्रा। ऐसा क्यों है सर? क्योंकि अलग-अलग ट्राइबल्स में अलग-अलग क्या होती हैं, रिचुअल्स होते हैं, वो, वो उन लोगों की जो शराबें हैं वो बना के वो पीते हैं। क्यों? क्योंकि वो उनके कल्चर का हिस्सा है और उसके लिए उनको हर बार लाइसेंस ग्रांट नहीं किया जा सकता, क्योंकि हर हाउस होल्ड में अपनी अपनी मैन्युफैक्चरिंग होती है और वहां पे वो बना के अपने हाउस होल्ड कंजम्पशन के लिए बनाते हैं। इसीलिए इस एक्सेप्शन को देना जरूरी था और इसीलिए यहाँ पे एक चैप्टर का होना भी जरूरी था। तो ये हमें क्या बता रहा है, सबसे पहले इसका सबसेक्शन 1 क्या कह रहा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। ये कह रहा है provisions of this act in respect of manufacture of country spirit. Country spirit का मतलब क्या होता है? देशी शराब। Provisions of this act in respect of manufacture of country spirit by distillation shall not apply to members of scheduled tribe in the scheduled area. ये scheduled area और scheduled tribe एक ही शब्द के मतलब है, यानी कि वो scheduled tribe के लोग जो किसी scheduled area में रहते हो। इसका मतलब ये है कि अगर कोई scheduled tribe का मेंबर आके ये बोले कि मैं शहर में, बिलासपुर के एक डिस्ट्रिक्ट में, बिलासपुर के किसी शहर के बहुत हाईफाई कॉलोनी में बैठ के इसको प्रैक्टिस करना चाहता हूं, तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि आप शेड्यूल्ड ट्राइब के मेंबर हैं तो शेड्यूल्ड एरिया में ही आपको होना पड़ेगा। ठीक है सर, उसके बाद ये क्या कह रहा है, ये सिर्फ इतना समझाने की कोशिश कर रहा है कि कोई भी देशी शराब के मैन्युफैक्चरिंग को लेके जो है कुछ प्रोविजंस आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्यों इसलिए नहीं होंगे क्योंकि आपको इस एक्ट के अंतर्गत एक एक्सेप्शन दिया गया है। वो जो शराब है, वो जो देशी शराब है, वो कैसे बनाई जा रही है? डिस्टिलेशन के थ्रू बनाई जा रही है। डिस्टिलेशन का मतलब मैंने आपको बताया था, डिस्टिलेशन का मतलब होता है एवापोरेशन के थ्रू। ठीक है सर, इसका हमारा सब क्लॉज 2 क्या कहता है? सब क्लॉज 2 कह रहा है members of the scheduled tribe may manufacture country spirit by distillation but subject to the following conditions. अभी क्या कह रहा है कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब के मेंबर हैं वो कंट्री स्पिरिट यानी कि देशी शराब बना सकते हैं डिस्टिलेशन यानी कि भाप के थ्रू, लेकिन उसके तीन कंडीशंस उनको फॉलो करने पड़ेंगे। क्या है वो तीन शर्तें? पहला यह है कि manufacturing of country spirit shall be of for domestic और religious purpose of members of scheduled tribe. यानी कि पहली कंडीशन तो ये बोल दी कि सर अगर आपको बनानी है तो आप बनाइए, बिल्कुल बनाइए, आपको अलाउड है क्योंकि आप शेड्यूल्ड ट्राइब के मेंबर हैं, लेकिन वो केवल डोमेस्टिक यानी कि घर के काम के लिए होनी चाहिए या आपके रिलीजियस पर्पस के लिए, यानी कि अगर आपके कोई देवता है, कुल देवता है, अगर आप उनको चढ़ाने के लिए, या आपके यहाँ पे कोई ऐसा त्यौहार आता है कि आपको शराब बनानी होती है उसके लिए बना रहे हैं, या आप घर पे अपने घर पे पीने के लिए बना रहे हैं तो आपको अलाउड है।
दूसरी कंडीशन क्या है? Country spirit manufactured shall not be sold, यानी कि यहाँ पे पहले ही बोल दिया था कि वो केवल घर के लिए होगी, इसका मतलब ऑब्वियस है। और सेकंड पॉइंट भी उसी के बारे में बात करता है कि आपने जो बनाई है वो केवल आपके यूजफुल पर्पस के लिए है, आप उसे किसी भी हाल में क्या नहीं करेंगे, बेचेंगे नहीं सर, किसी भी दुकान में या कहीं पे भी अपने घर से भी नहीं बेच सकते। पॉइंट नंबर थ्री क्या कह रहा है? Maximum limit for the possession of five litres per household, और एक मैक्सिमम लिमिट भी सेट कर आ, आ, वो डिसाइड कर दी गई है, वो कितनी है? पांच लीटर की। लेकिन इसमें एक्सेप्शन क्या है कि अगर ग्राम सभा अगर चाहे तो वो क्या कर सकती है, इसको रिड्यूस भी कर सकती है। अगर ग्राम सभा को लगा कि नहीं सर ये लिमिट ज्यादा है, तो ग्राम सभा उस गांव की या उस एरिया की जो होगी वो क्या कर सकती है, इस पांच लीटर की लिमिट को कम कर सकती है। और यहाँ पे जो शब्द इस्तेमाल हुआ है हाउस होल्ड, इसका मतलब क्या है? हाउस होल्ड का मतलब होता है जहां पे एक परिवार के सारे लोग रह रहे हो, यानी कि अगर मान लीजिए कोई बहुत बड़ा घर है तो उसको भी एक ही हाउस होल्ड मान लिया जाएगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम समझने की कोशिश करते हैं हमारी अगली जो सेक्शन है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है। ये इस चैप्टर का सबसे बड़ा सेक्शन है। ये किस बारे में बात करता है? ये बात करता है power of Gram Sabha to regulate and prohibit manufacture, sale etcetera of intoxicants. Gram Sabha के पावर्स के बारे में बात कर रहा है कि वो कैसे रेगुलेट कर सकती हैं जो इंटॉक्सिकेंट्स हैं उसके मैन्युफैक्चर, सेल, पोजेशन एक्सेट्रा के। इसका सबसेक्शन वन क्या कह रहा है? Gram Sabha will have the power to regulate and prohibit manufacture, possession, transport, sale and consumption. वो बहुत इंपॉर्टेंट है विद इन इट्स जुरिस्डिक्शन। जो ग्राम सभा है यानी कि वो गांव की सभा जिसमें 18 साल से ऊपर के सभी लोग बाय डिफॉल्ट मेंबर हैं, उस सभा के पास ये पावर है कि उस क्षेत्राधिकार में जहां पे वो ग्राम सभा है यानी कि उस गांव के एरिया में, उसके पास ये पूरा का पूरा राइट है कि वहां के मैन्युफैक्चर, सेल, पोजेशन यानी कि बनाना, बेचना, अपने पास रखना और साथ ही साथ कंजम्पशन भी यहां पे लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है सर? कंजम्पशन का मतलब है पीना। अगर वो पीने के ऊपर भी वो क्या क्या कर सकती है, प्रोहिबिशन लगा सकती है या रेगुलेट कर सकती है कि वो बोल सकती है कि भाई इस समय के बाद जो है कोई भी शराब नहीं पिएगा ओपन में, अपने घर में अगर आप पीना चाहें तो एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अपने जुरिस्डिक्शन में ग्राम सभा के पास ये पावर है। तो पहली पावर डन हो गई। इसका प्रोवाइजो में क्या बता रहा है? Orders of prohibition by Gram Sabha will not be applicable to manufactory established before the chapter came into force. अब जैसे जैसा कि हमें पता है ये Chapter 8A है तो एक अमेंडमेंट के बाद आया है, तो इस अमेंडमेंट के आने से पहले यानी कि इस चैप्टर के अस्तित्व में आने से पहले से अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जो कि शराब बना रहा है तो ग्राम सभा इस चैप्टर का इस्तेमाल करके उसको प्रोहिबिट नहीं कर सकती है, उस पर रोक नहीं लगा पाएगी। उसके बाद आता है subsection two, no new manufactory और मैन्युफैक्चरिंग आउटलेट फॉर सेल, यानी कि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट फैक्ट्री नहीं लगाई जाएगी या कोई नई दुकान नहीं बनाई जाएगी बेचने के लिए शराब को। कब? Shall be opened by the state government in area coming under the jurisdiction of Gram Sabha without the prior permission और कंफर्मेशन। अब ये क्या कह रहा है? ये केवल इतनी सी बात कह रहा है कि सर कभी भी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बिना ग्राम सभा की परमिशन के या कंसेंट को लिए, या तो कंसेंट ले ले या तो परमिशन ले ले, उसके बिना कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट यानी कि जहां पे फैक्ट्री लगाई जाए शराब को बनाने की या फिर कोई दुकान जो कि शराब को बेचे, इन दोनों की स्थापना या उन दोनों का लाइसेंस ग्रांट नहीं करेगी। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
और हमारे पास क्या है, इसका सबसेक्शन 3 भी हमें कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है, बड़े आसान शब्दों में समझते हैं। If Gram Sabha prohibits following consequences shall follow. अगर ग्राम सभा ने किसी भी प्रकार का कोई प्रोहिबिशन लगा दिया तो ये फॉलोइंग कंडीशंस उसके ऊपर अप्लाई होंगी। पहली कंडीशन क्या है sir, no new manufactory और of intoxicant shall be established within the jurisdiction of Gram Sabha. अगर एक बार ग्राम सभा ने बोल दिया कि कोई मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं लगेगा हमारी ग्राम सभा के जुरिस्डिक्शन में, तो फिर उसके बाद से कोई भी नया प्लांट नहीं लग सकता, उसके लिए वो इलीगल हो जाएगा। उसके बाद no new outlet for sale of any intoxicant shall be opened and the existing outlet shall be closed with effect from the first day of the next financial year immediately following the issue of order of prohibition. यानी कि अगर ग्राम सभा ने कोई प्रोहिबिशन का ऑर्डर निकाला कि अब यहां पे कोई सेल नहीं होगी हमारे गांव में, तो उस पर्सन के लिए क्या हो जाएगा राइटफुल, कि उसको अपनी दुकान बंद करनी पड़ेगी जिसकी दुकान पहले से चल रही है। नई दुकान तो ऑलरेडी नहीं हो सकती, लेकिन जिसकी पहले से चल रही है उसको भी बंद करनी पड़ेगी, लेकिन इमीडिएटली बंद नहीं करनी पड़ेगी। जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर आएगा उसके फर्स्ट डेट से, यानी कि फर्स्ट डेट तो कि क्या होगी, वो होगी फर्स्ट अप्रैल। फाइनेंशियल ईयर थर्टी फर्स्ट मार्च से फर्स्ट अप्रैल तक चलता है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को आपका लास्ट फाइनेंशियल ईयर खत्म होगा, तो जो भी उसका सबसे क्लोजेस्ट फर्स्ट अप्रैल होगा वहां पे वो क्या कर देगा, अपनी दुकान को बंद करके समेट देगा। और उसके बाद हमारे पास क्या आता है, पॉइंट नंबर सी, जो कि कह रहा है no person shall manufacture, possess, transport, sell और consume any intoxicant within the Gram Sabha area. अब कोई भी इंसान क्या नहीं करेगा, मैन्युफैक्चर नहीं करेगा, पोजेस नहीं करेगा, पिएगा भी नहीं, यानी कि कंज्यूम भी नहीं करेगा उस ग्राम सभा के एरिया में किसी प्रकार की शराब, अगर ग्राम सभा ने यह बोल दिया कि ये अलाउड नहीं है, हम इस पर प्रोहिबिशन लगाते हैं। ठीक है सर। और उसके बाद हमारे पास आता है आखिरी सेक्शन जो कि बात करता है एनफोर्समेंट की, और यहां पे पहली बार शब्द इस्तेमाल होगा ग्राम पंचायत का। क्या कह रहा है ये सर, ये सिर्फ हमें इतनी सी बात बताने की कोशिश कर रहा है, the decision and orders passed by a Gram Sabha shall be given effect to by Gram Panchayat of its area. यानी कि ग्राम सभा ने जो भी डिसीजन लिया है उसको एनफोर्स कौन करेगा, ग्राम पंचायत, क्योंकि ग्राम सभा तो एक सभा है, उसको एनफोर्स यानी कि ऑन पेपर उस पर ठप्पा कौन लगाएगा, ग्राम पंचायत। ये एक, एक तरह से आप इसको मैच कर सकते हैं लोकसभा की तरह। लोकसभा से बिल पास होकर राज्यसभा गया, राज्यसभा से पास होकर उस पर स्टैंप कौन लगा रहा है, प्रेसिडेंट। अथॉरिटी कौन दे रहा है उसको, प्रेसिडेंट। ठीक है sir. Of its area where assistance of an enforcement agency of the state government is considered necessary, the Gram Panchayat shall proceed to approach sub divisional magistrate, जिसको हम कहते हैं एस डी एम। I S बनने का आप में से जितनों का भी सपना होगा उनको इस शब्द के बारे में पता होगा। Of the area or an officer authorized by him who shall take necessary action render the assistance required. अगर ग्राम सभा को कभी भी लगता है कि उसके डिसीजन में किसी गवर्नमेंट के ऑफिसर की असिस्टेंस की जरूरत है तो वो ग्राम पंचायत के पास जाएगी और ग्राम पंचायत जाएगी अपने जुरिस्डिक्शन के एसडीएम के पास, जिसका मतलब होता है सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, और एसडीएम के पास ये अथॉरिटी होगी कि वो असिस्टेंस दे या, या वो अथॉरिटी दे या जो भी उसका काम है, या उसने अगर किसी अपने जूनियर अधिकारी को बोला तो उस अधिकारी के पास ये अधिकार होगा कि वो ये काम कर सकता है। तो आज का वीडियो लेक्चर हमारा यहीं खत्म होता है। हमारा जो ये सेक्शन था 61F तक वो खत्म हुआ। आई होप आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, और अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best, keep stay motivated and keep studying hard. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।